जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, मेरा नाम चंद्रशेखर है और स्वागत करता हूं आपका यूट्यूब। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम चंद्रशेखर है और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके YouTube channel top class maths पर। स्टार्ट करेंगे आज का सेशन और इस सेशन में परसेंटेज को कर देंगे ख़त्म। आपके लिए छोटा सा काम है, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो तो। चलिए स्टार्ट करेंगे आज का सेशन। और वैसे बता दूं, हम 30 दिन का प्लान लेकर आए हैं जो कि अभी चल रहा है, ठीक है। यहाँ पर क्या है कि 13 नवंबर तक परसेंटेज ख़त्म था, आज 14 नवंबर है, पर कुछ मुझे अर्जेंट वर्क आ गया था इसलिए एक दिन डिले हो गया। बाकी जो शेड्यूल लगाया है उसी के अकॉर्डिंग आपका फिनिश होगा। तो 30 दिन का प्लान ये चल ही रहा है। साथ में आपके लिए कल खुशखबरी हो सकती है कि हम एक और प्लान लेके आ रहे हैं साथ में, जो इसके साथ ही चलेगा पैरेलल वे में, ठीक है। तो आपके लिए बहुत ज़्यादा खुशखबरी हो सकती है, ठीक है। आपको करना क्या है, रोज़ाना वीडियो को अच्छे से देखना है प्रॉपर वे में। देखिए पूरा देखेंगे तब समझ में आएगा। अगर आप एक सवाल देखते हैं उससे आपको समझ में प्रॉपर तरीके से नहीं आ सकता, क्योंकि कॉन्सेप्ट आपको पूरे पढ़ने होते हैं। परसेंटेज का पहला वीडियो इससे पहले आ चुका है, उसमें मैंने बेसिक समझाया, अच्छे से देखिए समझिए और उसके बाद ये वीडियो देखिए। तो आज का जो पहला प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर, और यहाँ पर S S C C G L, S S C C P O, मतलब मैं आपसे कह सकता हूँ अच्छे प्रकार के क्वेश्चन मैंने रखे हुए हैं। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है और ये रहा पहला प्रश्न। क्या कहने की कोशिश करता है देखते हैं। देखिए पहला प्रश्न, एक परीक्षा में बी ने ए द्वारा प्राप्त अंकों से 20% अधिक अंक प्राप्त किए हैं। कोई भी इशू नहीं है। इसका मतलब बी ने ए द्वारा प्राप्त अंकों से 20%, प्यारे बच्चों 20% होता है बीस बटे सौ, इट मीन्स एक बटे पाँच। तो आपने कहा, आपने कहा कि एक बटे पाँच अधिक का प्यारा सा चिन्ह लगा दिया प्लस। आप जिससे तुलना करते हैं ना वो डिनोमिनेटर ले लेता है, इट मीन्स हर को ले लेता है। आपने तुलना की है ए से, तो यहाँ ए ले लेगा डिनोमिनेटर, इट मीन्स पाँच ले लेगा, यानी कि ए हो जाएगा पाँच यूनिट और पाँच में एक अधिक है कौन, बी हो जाएगा छः यूनिट। मुझे तो लगता है इतनी बात आपको समझ में आनी चाहिए। आगे देखिए अच्छे से, और ए ने सी द्वारा प्राप्त अंकों से 10% कम अंक प्राप्त किए हैं। जो आपका ए है ना, उसने सी द्वारा प्राप्त अंकों से किससे तुलना हो रही है, सी से। सी द्वारा प्राप्त अंकों से 10% अंक प्राप्त कम किए हैं, ये लिखा है। तो सी से तुलना हो रही है तो सी के सिर पे रख देंगे एक बटे दस, है ना, दस प्रतिशत का मतलब एक बटे दस, और कमी हो रही है इसलिए माइनस लगाएंगे। अब अच्छे से देखिए, आप जिससे तुलना करते हैं, आप जिससे तुलना करते हैं वो ले लेता है डिनोमिनेटर, मतलब हर को ले लेता है। तो सी आ जाएगा दस यूनिट और 10 में एक कम यूनिट आ जाएगा, मतलब आपने कहा 9 यूनिट आ जाएगा। जो तुलना करवा रहा है, कौन करवा रहा है? ए, तो यहाँ पर 9 यूनिट ये आ जाएगा। जैसे ही आप इतना निकाल लेते हैं, जैसे ही आप इतना निकाल लेते हैं तो पहले इन तीनों का रिश्ता बना लीजिए। इन तीनों में क्या रिश्ता आएगा जो दो बार आता है? मुझे एक बात बताइए, यहाँ पर आपका व्यक्ति कौन है? ए। ए आपने यहाँ पर कितना पढ़ा है? आपने कहा 5 यूनिट पढ़ा है, और ए आपने यहाँ पर 9 यूनिट पढ़ा है। और ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है, अगर व्यक्ति एक है तो उसकी वैल्यू भी एक होनी चाहिए। अगर वैल्यू एक होनी चाहिए तो आपने मुझसे कहा कि सर जी ऐसा कर लीजिए, इनको इक्वल कर लीजिए, तो यहाँ पर आपको 9 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो इसके साथी को देना पड़ेगा, नहीं तो साथी रूठ जाएगा। और यहाँ आपको 5 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो इसके साथी को देना पड़ेगा, वरना इसका साथी रूठ जाएगा। और ये चीज़ हो जाती है आपकी सेटिस्फाइड। ये सेटिस्फाइड हुआ है रेशियो 3 लोगों में। कौन कौन है वो 3 लोग? यहाँ पर देखिए, बी आता है आपका 54 यूनिट, ए आता है आपका 45 यूनिट और सी आता है आपका 50 यूनिट। इतनी बात आपको समझ में आनी चाहिए अच्छे से। आगे बढ़ते हैं। डी ने सी द्वारा प्राप्त अंकों से 20% अधिक अंक प्राप्त करे हैं। यानी कि अगर मैं डी की बात करूं, अगर मैं यहाँ डी की बात करूं, एक और व्यक्ति लिख लेते हैं डी, और डी ने, सुनिएगा अच्छे से, और डी ने सी द्वारा प्राप्त अंकों से 20% अधिक अंक प्राप्त करे हैं। आपको करना क्या है अच्छे से सुन लीजिएगा। डी ने सी द्वारा मिले अंकों से सी को मिले हैं 50, और डी ने इससे कितने ज़्यादा अधिक अंकित करें 20%। अगर 50 का 20% आप निकालेंगे, 50 का 20% निकालेंगे तो प्यारे बच्चों आप कहेंगे परसेंटेज से जीरो कट जाएंगे, पाँच दूनी दस, यानी कि 10 नंबर ज़्यादा, 10 नंबर ज़्यादा। तो 50 में 10 ज़्यादा कितने मिले हैं? 60। कितने मिले हैं? 60। किसको मिले हैं? डी को। कोई भी इशू नहीं है। अगर आप 50 भी रख के देखते तो अपने आप में डी 100% होगा और 100 में 20 ऐड होकर 120% मिल जाते, जो कि मैं अभी करना चाह रहा था, जो मैंने लिखा था। बट ऐसे नहीं, ये तो डायरेक्टली भी हो सकता है, तो आप डायरेक्टली भी करेंगे और ऐसे भी करना चाहेंगे तो इतना ही आएगा, जीरो जीरो परसेंट बारह पंजे साठ। ठीक है, कॉन्सेप्ट समझना, सवाल का आंसर लाना बड़ी बात नहीं है, आपको समझाना मुझे बड़ी बात है। मतलब आपके समझ में आ गया तो मेरा काम हो गया पूरा। तो यहाँ पर रेशियो आ गया। अब क्वेश्चन की डिमांड क्या है सुनिएगा अच्छे से। कहता है डी द्वारा प्राप्त अंक, यानी कि डी द्वारा प्राप्त अंक, ओके, ए द्वारा प्राप्त अंकों से, ए द्वारा प्राप्त अंकों से, अंकों से किससे? ए द्वारा। तो तुलना किससे कर रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों? ए द्वारा। तो जिससे तुलना करते हैं ना, जिससे तुलना करते हैं वो नीचे आ जाता है।
क्लियर? से कितना प्रतिशत अधिक है। अधिक का मतलब क्या होता है कि जिन दो व्यक्तियों के मध्य में बात की गई है, जहां ये सब्जेक्ट है ये ऑब्जेक्ट है, उन दोनों में ये बताना है ये कितना अधिक है। अधिक का मतलब होता है अंतर, या कम का मतलब होता है अंतर। तो अंतर कर लेंगे, आ जाएगा पंद्रह इंटू, ये तो फ्रैक्शन है, सौ का मल्टीप्लाई करेंगे जो कि मैंने पहले वीडियो में समझाया है। पंद्रह से पैंतालीस तीन बार कटेगा और आंसर आएगा सौ बटे तीन, इट मीन्स तैंतीस सही एक बटे तीन, जो कि ऑप्शन नंबर आपका पहला सही है। प्यारे बच्चों ऑप्शन नंबर पहला सही है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, ठीक है। बहुत अच्छे से समझाऊंगा, एक एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करवाऊंगा, ठीक है। और समझ में आए तो लाइक कर देना। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला प्रश्न, ए की जो आय है ना, इनकम ऑफ ए, बी की आय से इनकम ऑफ बी यानी कि ए की आय बी की आय से ट्वेंटी परसेंट कम है। तो ए की आय किसकी आय से, बी की आय से कितनी कम है, ट्वेंटी परसेंट। आप तुलना किससे कर रहे हैं, बी से, तो बी के सिर पर ट्वेंटी परसेंट रख देंगे। ट्वेंटी मतलब बीस से कम बीस और बीस पंजे सौ, एक बटे पाँच। अधिक का मतलब होता है प्लस। अगर बी को मिलता है पाँच यूनिट तो ए को मिलेगा पाँच और एक छः यूनिट। ये तो आपको समझ में आ गया होगा, पीछे समझाया था। जिससे तुलना करते हैं वो डिनोमिनेटर ले लेता है। जो तुलना करवा रहा है तो जो केस से करवा रहा है उस केस के अकॉर्डिंग चलता है। बी लेता है पाँच और पाँच में एक ज़्यादा लेकर छः बन जाता है ए के पास। चलो सॉरी सॉरी सॉरी, बी की आय से कम, सॉरी सॉरी कम है ना, पढ़ने में दिक्कत हो गई, तो यहाँ पर आएगा चार, ठीक, कोई इशू नहीं है। और सी की आय ए और बी की आय के योग का सत्तर परसेंट है, यानी कि यहाँ पर कहता क्या है, जो सी की आय है ना, इनकम ऑफ सी है, वो क्या है, सम ऑफ ए और बी, जो आपका ए और बी का सम है उसके आयु का योग, सम को ही योग कहते हैं, योग का कितना है सत्तर परसेंट, यानी कि ए और बी के आयु का योग करेंगे, कितना आता है नौ, और नौ का सत्तर परसेंट कौन है, सी की आयु। बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं। डी की जो आय है सी की आय से पच्चीस प्रतिशत अधिक है। जो डी की जो आय है ना, कहाँ पर कर लेते हैं, यहीं कर लेते हैं। डी की जो आय है वह सी की जो आय है उससे कितना अधिक है, पच्चीस प्रतिशत। सी की कितनी है, आपने कहा प्यारे बच्चों नौ इंटू सत्तर परसेंट, और इससे कितना अधिक है, आपने कहा 25%, तो एक तरीका तो ये है, एक तरीका तो ये है कि आप ऐसा कर सकते हैं जैसा कि मैं आपको बताऊंगा। कैसा बताऊंगा, मैं आपको ये बताना चाहता हूं यहाँ पर कि अपने आप में, अपने आप में सी 100% था। अगर ये अपने आप में 100% था और यहाँ पर आपका डी इससे 25% अधिक है, तो ये इस वैल्यू का, इस वैल्यू का 125% बन जाएगा। ठीक है, बाद में सॉल्व कर लेंगे, कोई इशू नहीं है, कोई इशू नहीं है। लास्ट में देखो, यदि बी और डी की आय का अंतर, बी और डी की आय का अंतर, तो बी कितना है यहाँ पे उठा के ले आओ 5 यूनिट, और डी कितना है कैलकुलेट कर लेंगे 9, 70% होता है सात बट्टे दस, एक सौ पच्चीस परसेंट होता है पाँच बट्टे चार। क्लियर, 5 से इसको आप काट सकते हो दो बार, बिल्कुल क्लियर है, कोई भी इशू नहीं है। फाइनली ये रेशियो बना लेंगे, और रेशियो बना लेंगे तो रेशियो बन के आएगा क्या, रेशियो बन के आएगा क्या, वो आपको अच्छे से देखना पड़ेगा। एक और बात, एक और बात, आपने ऐसे करा, आपको कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल सही सटीक जा रहा है। मैं आपको एक और बात बताऊंगा, ये 5 है और यहाँ पर ये कितना आया आपका नौ सत्ते तिरसठ, और ये आ गया आपका चार दूनी आठ, और इन दोनों में अंतर कितना है, इन दोनों में अंतर कितना है, तेईस हज़ार के बराबर है। तो एक ही आय निकाल लिए, तो एक ही आय क्या है, डायरेक्टली देखो एक ही आय 4 यूनिट है, डायरेक्टली डिजायर का मल्टीप्लाई कर दे, तो यहाँ इनका अंतर है। पहली बात, अगर रेशियो बना लेते ना तो पुटिंग वैल्यू चेंज हो जाती, तो आप इसी के साथ कीजिए, आंसर आ जाएगा आठ पंच चालीस, कम ज़्यादा मत देखना, आठ पंच चालीस माइनस तिरसठ, तिरसठ में से चालीस जाएगा, कितना आएगा तेईस, माइनस ही देखना तेईस बट्टे आठ, और इसी की वैल्यू किसके बराबर है, तेईस हज़ार गुणा चार। यहाँ एक का मान निकालना है, वही आपका डिज़ायर होगा जो चाहते हैं। तेईस से कट जाएगा ये हज़ार बार और आठ का गुणा इसमें हो जाएगा, आंसर आ जाएगा बत्तीस हज़ार। तो बत्तीस हज़ार इसका करेक्ट आंसर आएगा, जो कि आप ऑप्शन देखेंगे, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट है, ऑप्शन ए करेक्ट है, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन लगा रहे हैं, आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। देखिए करने के तरीके बहुत हो सकते हैं, और भी तरीके हो सकते हैं कि मैं यहाँ पर क्या करता, ये नाइन लेता, क्लियर, ए और बी, और नाइन को मैं सत्तर परसेंट सात बटे दस लिखता, फिर क्या करता मैं डी में अलग रिलेशन निकालता, सेटिस्फाइड करता, बट नहीं, ये भी ठीक है। और क्वेश्चन आपका बड़ा तो है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कोई भी इशू नहीं है।
देखिए अगला प्रश्न आता है, ये भी प्यारा प्रश्न है। एक संख्या ए का ग्यारह बट्टे पाँच एक संख्या बी का बाईस परसेंट के बराबर है। यानी कि आप कहेंगे अगर ए का आप लेते हैं ग्यारह बट्टे पाँच, वो बराबर है बी के बाईस परसेंट के, ये दिया है। ग्यारह से काटेंगे दो बार, कोई इश्यू नहीं है। यहाँ पर आ जाएगा आपका ए अपॉन बी, क्लियर, और पाँच दूनी यहाँ पे पहुँच जाएगा आपका दस प्रतिशत, और दस प्रतिशत का मतलब बच्चों होता है एक बटे दस। ये आप समझते हैं बहुत अच्छी तरीके से। इसका मतलब ए की रेशियो वैल्यू कितनी आ गई, एक यूनिट, और बी की रेशियो वैल्यू कितनी आ गई, दस यूनिट। अब अच्छे से देखिएगा, संख्या बी तीसरी संख्या सी का 2.5% के बराबर है, यानी कि जो संख्या बी है ना वो तीसरी संख्या सी का 2.5% के बराबर है। आपको समझ में आया? ऐसे भी कह सकते हैं जो बी है वो सी के 2.5% के बराबर है, ये भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं। 2.5% पहली बात तो अगर 25% की बात करूं तो एक बट्टे चार होता है, और आपने पॉइंट लगा दिया, पॉइंट लगा दिया तो जो एक बट्टे चार था एक बट्टे चालीस हो जाएगा। यहाँ पर करना क्या है, आपको निकालना है सी की वैल्यू, तो आप करेंगे बी की वैल्यू रख देंगे यहाँ पर, तो बी की वैल्यू कितनी है दस, तो सी की कितनी आ जाएगी, तो सी की आ जाएगी चार सौ, और जो आएगी वो रेशियो में आएगी चार सौ। और इसका आप ढाई परसेंट निकाल लीजिए, ढाई परसेंट चार सौ का आएगा कितना, चार सौ का ढाई परसेंट कितना आएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि आने वाला कितना है। ठीक है, एक परसेंट चार होगा इसका, दो परसेंट आठ होगा और ढाई होगा इसका दस। क्लियर है? आगे यहाँ पे कहता है सी का मान पचपन सौ के बराबर है। सी का मान ये आया है, ये किसके बराबर है, पचपन सौ के बराबर है। जो आपकी अनुपातिक मान है ओरिजिनल वैल्यू पचपन सौ के बराबर है। तो ए के अस्सी प्रतिशत और बी के चालीस प्रतिशत का योग क्या होगा? तो आपको करना क्या प्यारे बच्चों, डायरेक्टली करना है। ए का कितना लेना है आपको अस्सी प्रतिशत, बी का कितना लेना है आपको चालीस प्रतिशत, और इन दोनों का योगफल के बारे में पूछा गया है। तो ये आ जाएगा आपका अस्सी प्रतिशत और ये आ जाएगा आपका चार सौ प्रतिशत, और अस्सी और चार सौ ये आ जाएगा चार सौ अस्सी प्रतिशत। तो डिज़ायर क्या है, आपने कहा चार सौ अस्सी प्रतिशत, ये निकालना है। बस कैलकुलेशन, एक लाइन में आंसर, एक यूनिट की वैल्यू और आंसर आप कर देंगे। करें परसेंट से पहले तो दो जीरो आप खा गए, कोई दिक्कत नहीं है। फिर चार सौ अस्सी में से जीरो से जीरो काट लिया, यहाँ बचा आपका चालीस और इसी की वैल्यू पचपन इंटू फोर्टी एट।
कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। पाँच से आप काटना चाहेंगे ये आठ बार कटेगा, पाँच से ग्यारह बार कटेगा, आठ से काट लेंगे आठ छः अड़तालीस और फाइनली सिक्सटी सिक्स आंसर आएगा, सिक्सटी सिक्स, जो कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, जो कि प्यारे बच्चों ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। जो कैलकुलेशन करिए अच्छे से समझेंगे, स्क्रीनशॉट लेंगे। अगला प्रश्न आ रहा है आपकी स्क्रीन पर और इसको देख लेंगे। सारे क्वेश्चन अच्छे रखे हुए हैं, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हल्के प्रश्न हो, और जैसा मैं सिखा रहा हूँ वैसा ध्यान रखिएगा। मैं डायरेक्टली वैल्यू निकालना सिखा रहा हूँ आपको, हम्म, ठीक है। यहाँ पर बहुत प्यारा क्वेश्चन है, सच में बहुत प्यारा क्वेश्चन है। वैसे ये सक्सेसिव केस का है, पर कैसे करना है सुनिए। यदि किसी संख्या में पहले पंद्रह प्रतिशत बढ़ाया जाता है, हमेशा मेरे प्यारे बच्चों ध्यान रखना, संख्या अपने आप में सौ प्रतिशत होती है। अगर सौ प्रतिशत होती है तो आपने पहले स्टेप में पंद्रह प्रतिशत बढ़ाया है तो आपने संख्या को एक सौ पंद्रह प्रतिशत कर दिया, हो गया। चलो, वृद्धि की जाती है, फिर पंद्रह परसेंट की कमी की जाती है। जो भी डाटा आया है उस पर आपने पंद्रह प्रतिशत की कमी कर दी, और आपको पता है कि जो पीछे वाला डाटा होता है वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, सौ प्रतिशत। सबकी सैलरी अपने आप में सौ प्रतिशत होती है। इसका मतलब ये अपने आप में सौ प्रतिशत है और आपने इसमें कितने प्रतिशत की कमी कर दी है, आपने पंद्रह प्रतिशत की कमी कर दी है, तो इसको पढ़ा जाएगा पिचासी परसेंट। आगे तो इसका परिणाम, इसका रिजल्टेंट क्या है, सात सौ बयासी के बराबर है ना, बिल्कुल सही है। आगे यदि उसी संख्या को, अब मुझे बताओ आप कैलकुलेट करेंगे तो जो आंसर आएगा वो संख्या आएगी, और उसी संख्या को बोला है, इसका मतलब आपको डायरेक्टली जो भी पूछा है वो डिजायर आपको डायरेक्टली निकाल देना है। यदि उसी संख्या को, क्योंकि जो भी आंसर आएगा वो संख्या आएगी, उसी संख्या को पहले 25 प्रतिशत घटाया जाता है, जो भी संख्या आएगी वो अपने आप में 100 प्रतिशत होगी, अगर उसे 25 परसेंट घटाएंगे तो 75 परसेंट बचेगी। क्लियर, घटाया जाता है, फिर 25 परसेंट बढ़ाया जाता है तो ये अपने आप में 100 प्रतिशत होगी, तो 100 में आप 25 बढ़ाएंगे तो 125 प्रतिशत हो जाएगी। क्लियर, फिर 20 प्रतिशत कम किया जाता है, ये अपने आप में 100 प्रतिशत होगी, पीछे वाला डाटा सक्सेसिव केस में 100 प्रतिशत होता है, तो 20 प्रतिशत कम किया जाएगा तो 80 प्रतिशत हो जाएगा। फाइनली परिणामी संख्या क्या होगी, फाइनली अब जो भी आंसर निकलेगा एक का, वो आपका आएगा डिजायर, जो आप निकालना चाहते हैं, मतलब पूरी कैलकुलेशन एक बार में <clears throat> करें, कर लेते भाई, करना तो पड़ेगा ही। चलो स्टार्ट हो जाऊं मेरे साथ, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी। देखिए पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ये जो आपका परसेंटेज है, परसेंटेज है, परसेंटेज और परसेंटेज काट लूँगा। बिल्कुल सही बात है, कोई भी दिक्कत नहीं है। यहाँ आपका 115 है, यहाँ पर आपका पिचासी है।
ये सात सौ बयासी है, ये आपका बचा कितना? पिचहत्तर, ये बचा आपका एक सौ पच्चीस, और अस्सी परसेंट होता है बाल को चार बटे पाँच। पाँच से इसको काट पा रहे हैं आप? हाँ जी, पच्चीस बार कटेगा, कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, है ना। यहाँ तक ये पच्चीस चौक सौ हो गया, सौ को बीच में रखें, मतलब अभी हाथ ना लगाएं। ये आपका पिचहत्तर, ये आपका सात सौ बयासी, यहाँ पर एक सौ पंद्रह, ये पिचासी। जैसे आप पाँच से काटने पर बैठेंगे, काटना तो पड़ेगा, पाँच से काटने बैठेंगे सत्रह बार कटेगा, पाँच से ये कितने बार कटेगा? आपने कहा पंद्रह बार कटेगा, पंद्रह पंचे पिचहत्तर। सत्रह से इसको काट के देखो क्या कट रहा है, सत्रह चौक अड़सठ कट रहा है, सत्रह चौक अड़सठ बचेगा दस, और सत्रह छिंग, सत्रह पंचे पिचासी, सत्रह छिंग एक सौ दो कट गया। आप काट लेना तेईस से पाँच बार और तेईस से दो बार, पाँच से ये कट जाएगा तीन बार, पाँच से कट जाएगा तीन बार, और तीन दूनी आंसर आएगा छः, और डबल जीरो ला के आंसर आएगा एक यूनिट की छः सौ। और एक यूनिट ही आपकी डिज़ायर है जो आप चाहते थे प्रोसेस करने के बाद। लिखिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। बहुत प्यारा क्वेश्चन है और देखिए हमने कैलकुलेटिव क्वेश्चन है और कैलकुलेशन कर ली है। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपका स्क्रीन पर और अच्छे से देख लेंगे। देखिए बहुत प्यारा क्वेश्चन है। अब ये किस पर बेस्ड है वो मैं आपको बता दूं। देखिए कॉन्सेप्ट होता है मूल्य इनटू खपत बराबर खर्चा। कैसे करते हैं मैं आपको एक एक पॉइंट बताऊंगा। मूल्य होता है आपका price into consumption is equal to expenditure, ये आपका कॉन्सेप्ट है, है ना। अब पेपर में क्या पूछेगा सुनिएगा, अगर आपसे प्राइस पूछे तो आप एक्सपेंडिचर में मतलब खर्चा में आप डिवाइड लगा देना खपत का मतलब कंजम्पशन का, ठीक है। अगर खपत पूछे तो डिवाइड लगाना खर्चे में मूल्य का, और अगर खर्चा पूछे तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन कर देना। ये आपको समझना पड़ेगा। और एक और चीज़ क्या इंपॉर्टेंट है, एक चीज़ इसमें ये इंपॉर्टेंट करता है कि खर्चा वही रहे, खर्चा वही रहे। जिसमें क्वेश्चन कैसे आता है, एक गृहिणी चीनी के मूल्य बढ़ जाने पर, है ना, अपनी जो खपत है वो 20% कम कर लेती है, जिससे खर्चा वही रहे, तो बताइए चीनी का मूल्य कितना परसेंट बढ़ा। ठीक, तो यहाँ पर खर्चा वही रहे, तो ध्यान रखिएगा इस कॉन्सेप्ट में क्या करते हैं कि खर्चा वही रहे, इसका मतलब ये कांस्टेंट हो जाएगा। अगर कांस्टेंट हो जाएगा तो यहाँ पर प्रोपोर्शनल लग जाएगा, और कांस्टेंट जो चीज़ होती है उसको वन से आप निरूपित कर सकते हैं। तो यहाँ आ जाएगा मूल्य इंटू खपत। कहने का मतलब यह है कि एक चीज़ आपने कांस्टेंट कर दी, मतलब ख़त्म कर दी, उस कंडीशन में ध्यान रखना मूल्य की वैल्यू निकालेंगे मेरे प्यारे बच्चों, तो यहाँ आ जाएगा वन अपॉन खपत। इसका मतलब इस केस में क्या हो जाएगा, मूल्य का उल्टा खपत और खपत का उल्टा मूल्य। आपको समझ में आ रही होगी बात, मूल्य का उल्टा खपत और खपत का उल्टा मूल्य, ये आपका कॉन्सेप्ट है और इस कॉन्सेप्ट पे आप करेंगे सवाल। पहले आपका जो कॉन्सेप्ट है ये है और इस पे कर लेंगे, इसको रफ नहीं करेंगे, इसी से करेंगे मिलता जुलता क्वेश्चन। देखो, चीनी की कीमत 20% बढ़ गई है, तो कीमत का मतलब होता है मूल्य। मूल्य कितनी बढ़ गई है, 20% बढ़ गई है, आपको कोई दिक्कत नहीं है। आपने कहा 20% इंक्रीजमेंट है। आगे तो व्यक्ति अपना व्यय केवल 8% बढ़ाना चाहता है, यानी कि खर्चा कितना बढ़ाना चाहता है, केवल 8% बढ़ाना चाहता है। तो बताइए उसे अपनी खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी पड़ेगी, यानी कि जो आपकी खपत पूछी है ना, उसमें कितनी प्रतिशत की कमी होगी। अब प्यारे से बच्चों सुनना, जैसे आप खपत निकालोगे ना इन तीनों के रिलेशन में, तो खपत निकालने के लिए ऊपर रखना पड़ेगा आपको खर्चा, और डिवाइड में आ जाएगा खपत के मल्टीप्लिकेशन में है जो, वो डिवाइड में आ जाएगा मूल्य। अब आपको प्यारे बच्चों ये पता होना चाहिए खर्चा अपने आप में 100% होता है, ऐसे मूल्य भी अपने आप में 100% होता है। क्लियर? आप मुझे एक बात बताने की कोशिश कीजिएगा कि अगर खर्चा 100% है और आपने यहाँ पर खर्चा 8% बढ़ा दिया है, तो ये तो हो गया ना 108%। ऐसे आपने मूल्य को 20% बढ़ा दिया है, अपने आप में 100 है तो ये हो जाएगा 120%। फाइनली रेशियो लिख लेते हैं, परसेंट परसेंट आप काटेंगे 12 से, ये कटेगा 9 बार और ये कटेगा 120 10 बार। इसका मतलब खपत पहले आपकी 10 यूनिट थी, क्योंकि जो नीचे होता है ना डिनोमिनेटर वो ओरिजिनल वैल्यू होती है। तो वास्तविक आपकी खपत 10 यूनिट थी और आज की डेट में 9 हो गई है। कितने की कमी आई है? आपने कहा 1 यूनिट की आई है। किस पर आई है? 10 पर।
इंटू हंड्रेड, और आप कह देंगे दस प्रतिशत की कमी आई है सर जी, दस प्रतिशत की कमी, जो कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। करने का तरीका दूसरा रेशियो मेथड भी है, पर मैं आपको बताऊँ रेशियो मेथड में आपको थोड़ा सा प्रोसेस लेंदी लग सकता है, पर अगर आप रेशियो मेथड करना चाहते हैं तो मैं बता सकता हूँ कोई इशू नहीं है। रेशियो में आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि खर्चा में मूल्य का डिवाइड लगाना पड़ेगा और बन जाएगा। जैसे कि मैं बता ही दूँ आपको, देखिए यहाँ पर पहले बात करते हैं खर्चे की। तो प्यारे बच्चों खर्चा आपका कितना बढ़ रहा था? आठ परसेंट। आठ परसेंट का मतलब क्या होता है? चार से आठ कटता है दो बार और ये सौ कटता है पच्चीस बार। यानी कि पहले आपका जो खर्चा था वो पच्चीस यूनिट था और अब पच्चीस में दो बढ़कर सत्ताईस यूनिट हो गया है। ऐसे ही यहाँ पर आपको मूल्य देखना पड़ेगा। मूल्य कितना बढ़ता है? बीस प्रतिशत गिवन है। बीस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटे पाँच। पहले आपका मूल्य पाँच यूनिट था, अब पाँच में एक बढ़कर छः यूनिट हो गया है। ये आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है, ये आपको क्लियर होना चाहिए, क्लियर भी होगा। अब आपको पता है जब खर्चे में, जब खर्चे में, जब खर्चे में डिवाइड लगाते हैं मूल्य का, खर्चे में डिवाइड लगाते हैं मूल्य का, प्यारे बच्चों जब खर्चे में मूल्य का डिवाइड लगाते हैं, खर्चे में मूल्य का डिवाइड लगाते हैं तो प्यारी सी चीज़ खपत निकल के आती है जो आपको सामने देखने को मिलती है। तो पाँच से पच्चीस कटेगा पाँच बार और ये कटेगा आपका तीन से नौ बार और तीन से कट जाएगा कितने बार? दो बार। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो अनुपात आएगा दस अनुपात नौ और आपको यही प्रोसेस करना है फिर दोबारा। तो अब बताओ ये छोटा है या ये छोटा है, अपने आप बताओ। क्लियर समझ में आ गया होगा आपके। अगला क्वेश्चन हम देख रहे हैं, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। ट्वेंटी क्वेश्चन नंबर बीसवां इसी कॉन्सेप्ट पर आधारित, तो मैं करवाऊंगा इससे, आप कर सकते हो, वैसे भी कर सकते हो। आपको मैंने समझा दिया कि करने का तरीका क्या है आपका। देखिए सुनिएगा, प्यार से सुनिएगा, समझ में गारंटीड आएगा। यदि पेट्रोल की कीमत, यदि हाँ, यदि पेट्रोल की कीमत उन्नीस प्रतिशत बढ़ गई है, ओके कीमत, तो सुनीता पेट्रोल पर केवल बारह प्रतिशत ही अतिरिक्त खर्चा करती है, तो उसे पेट्रोल की खरीद गई मात्रा को कितना परसेंट कम करना पड़ेगा? सेम क्वेश्चन, मात्रा मतलब खपत। और प्यारे बच्चों अब मैं डायरेक्टली करूंगा, अब समय व्यर्थ नहीं करूंगा। खपत जब निकालते हैं तो ऊपर आता है खर्चा और नीचे आता है मूल्य। खर्चा अपने आप में सौ प्रतिशत होता है, मूल्य भी अपने आप में सौ प्रतिशत होता है। यहाँ पर आप खर्चा कितना बढ़ा रहे हैं बताइए बच्चों? आप अपना खर्चा बढ़ा रहे हैं उन्नीस प्रतिशत, सॉरी कीमत बढ़ा रहे हैं उन्नीस, खर्चा बढ़ा रहे हैं बारह, तो खर्चा बारह प्रतिशत बढ़ा रहे हैं तो एक सौ बारह प्रतिशत हो जाएगा सौ में जुड़कर। और आपने अपनी कीमत उन्नीस परसेंट बढ़ा दी है, कीमत बढ़ा दी है कितनी, उन्नीस, तो एक सौ उन्नीस प्रतिशत हो जाएगी। ठीक, कोई भी इशू नहीं होना चाहिए, आपको करेक्टली आना चाहिए, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एक बार आप काटना चाहते हो तो आप काट सकते हैं। किससे कटेगा? परसेंट से परसेंट, सात से काटना है इसको, सात एकम सात, बचेगा कितना, बयालीस, सात छिंग बयालीस, सात से काटो, सात एकम सात, यहाँ कितना बचेगा चार, फोर्टी नाइन, सत्तू सत्तू उनचास। इसका मतलब पहले आपकी खपत सत्रह यूनिट थी और आज की डेट में सोलह यूनिट। कितनी कम करेंगे आप, एक यूनिट, किस पर, सत्रह पर, इंटू हंड्रेड, भाग लगा दो, सत्रह पंजे पिचासी, बचेगा कितना, आपने कहा बचेगा कितना, आपने कहा पंद्रह बचेगा। अब तो नहीं जा रहा, जीरो लगाएंगे तो पॉइंट लगाएंगे, और सत्रह का देंगे तो सत्रह अट्ठे, सत्रह अट्ठे यहाँ पर आ जाएगा एक सौ छत्तीस, है ना। तो अट्ठे फाइव पॉइंट एट अराउंड निकटतम पूछा है तो इसको आप छः पढ़ लेंगे, तो ऑप्शन नंबर बी आप टिक करेंगे और लगता है मुझे ये आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। आप ज़्यादा डाउट में मत आना, डाउट में बहुत जल्दी आ जाते हो आप। देखो अब यहाँ पर आपका टाइप चेंज है, जनसंख्या पर आधारित प्रश्न है, तो मैं आपको फाइनली कुछ बता दूं, जनसंख्या पर जो आधारित प्रश्न होते हैं ना, तो यहाँ पर अगर मैं किसी एक साल की बात करूँ, जैसे कि मैंने कहा 2001 का प्रारंभ और 2001 का अंत, जनसंख्या अलग-अलग होगी। एक के प्रारंभ में आपने देखा जनसंख्या बढ़ने के आधार पर बढ़ रही होगी और जो कि बढ़ेगी आपकी 31 दिसंबर 2001 तक, ठीक है। यानी कि आपको ये समझना पड़ेगा कि एक साल में यहाँ जनसंख्या बढ़ेगी, ठीक है, दूसरी साल में फिर बढ़ेगी, तीसरे साल में फिर बढ़ेगी, डिपेंड करता है rate of, rate of interest नहीं बोलेंगे, सिर्फ परसेंटेज के अकॉर्डिंग कि किस परसेंटेज से बढ़ रही है। डायरेक्टली क्वेश्चन करते हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट धोखे से निकल गया, चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज के तौर पर।
एक शहर की जनसंख्या में वार्षिक रूप से यानी कि एक साल में 10 प्रतिशत की वृद्धि होती है, यानी कि पहली साल की बात करूँ तो जनसंख्या अगर 10 है तो 10 में एक बढ़कर 10 प्रतिशत का मतलब होता है एक बटे दस, एक बटे दस मतलब होता है इसका। तो जनसंख्या अगर प्रारंभ में 10 यूनिट थी पहले साल के, तो अंत में हो जाएगी 11 यूनिट। आगे यदि इसकी जनसंख्या, वर्तमान जनसंख्या इक्कीस हज़ार है तो तीन वर्ष में जनसंख्या कितनी हो जाएगी? हमेशा ध्यान रखना, तीन वर्ष में पूछा है इसका मतलब आगे पूछा है, आगे का पूछा है इसका मतलब आपको मैं समझा दूं, ये पीछे का होता है, ये आगे का, आगे का पूछा है। जबकि यहाँ कितने वर्ष है, तीन वर्ष। तो ऐसी साइकिल आपको तीन बार लिखनी पड़ेगी। दूसरे साल भी ये दस से ग्यारह बड़ी होगी, तीसरे वर्ष भी दस से ग्यारह बड़ी होगी, फाइनली पहले ये होगी हज़ार और फिर हो गई होगी यहाँ पर तेरह सौ इकतीस। ठीक, इस हज़ार की वैल्यू गिवन है इक्कीस हज़ार। जीरो से जीरो काट के आपकी प्यारी सी पुटिंग वैल्यू आत्मा आ गई क्वेश्चन की इक्कीस। किसमें रखनी है आपको, इस वाले डाटा में। चलो इक्कीस एकम इक्कीस की एक, कैरी कितनी आ गई आपने कहा दो, इक्कीस तिया कितना आ जाएगा आपने कहा तिरसठ और दो पैंसठ की पाँच, कैरी कितनी छः, इक्कीस तिया तिरसठ और तिरसठ और छः उनहत्तर की नौ, नौ सौ इक्यावन तक टिकला लो। देखिए ऑप्शन चेक करिए, नौ सौ इक्यावन आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। इसका परफेक्टली आंसर आएगा सत्ताईस हज़ार नौ सौ इक्यावन, सत्ताईस हज़ार नौ सौ इक्यावन, इससे मैच करा लिया मैंने। तो अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है और ये भी जनसंख्या पर आधारित है और इसमें दोनों साल की जो परसेंटेज है बढ़ने वाली वो अलग-अलग है, तो आप समझ लेंगे अच्छे से कैसे करना है। देखिए एक कस्बे की जो जनसंख्या है अस्सी हज़ार है, है यानी कि अभी है। पहले वर्ष में ये आठ परसेंट की कमी होती है, दूसरे वर्ष में इसे पाँच प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है। तो दो वर्ष के बाद शहर की जनसंख्या क्या होगी? पहली बात तो ये आप एक लाइन में भी निकाल सकते हैं। जनसंख्या कितनी थी? अस्सी हज़ार, और अपने आप में ये क्या होती है? सौ प्रतिशत। क्लियर है यहाँ तक? क्या हो रहा है, पहले वर्ष में ये जनसंख्या आठ प्रतिशत में कमी आ रही है, इसका मतलब ये संख्या जो सौ प्रतिशत थी आठ प्रतिशत की कमी आ गई, इसको आप बयानवे प्रतिशत पढ़ेंगे और ये अपने आप में अब सौ प्रतिशत बची है, मतलब बयानवे परसेंट अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। चाहे जितना भी पार्ट कर लो वो अपने आप में तो हंड्रेड परसेंट होगा। मैं बताऊं हंड्रेड परसेंट का मतलब होता है सौ बट्टे सौ, कट जाएगा एक, अरे एक तो होगा अपने आप में वो, अरे कोई वैल्यू होती है अपने आप में, एक वैल्यू तो होती है।
दूसरे वर्ष में ये पाँच प्रतिशत की वृद्धि होती है और आपको पता है जनसंख्या का बढ़ना वृद्धि पर वृद्धि लगता है, ये सक्सेसिव केस होता है, लगातार परिवर्तन होता है, इसमें पीछे वाले को सौ पढ़ा जाता है। दूसरे वर्ष में पाँच प्रतिशत की वृद्धि होती है, इसका मतलब ये सौ है तो दूसरे वर्ष में पाँच प्रतिशत की वृद्धि होती है एक सौ पाँच। फाइनली दो वर्ष के अंत में शहर की जनसंख्या ये होगी। तो एक तरीका तो ये हो गया, दूसरा तरीका मैं रेशियो मेथड बताऊंगा। पहले इसकी कैलकुलेशन कर लें, परसेंट परसेंट जीरो, ठीक है, कोई इशू नहीं है। फाइनली आठ दूनी सोलह और सोलह पंजे अस्सी, क्लियर। आठ दूनी सोलह और सोलह पंजे अस्सी। अब सुनिएगा, आपको कैसे सिखाना चाहता हूँ मैं, या तो आप डायरेक्टली मल्टीप्लिकेशन कर लें कि आठ दूनी सोलह की छः कैरी एक, आठ नाम बहत्तर और एक तिहत्तर और एक सौ पाँच का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। और ज़्यादा नहीं निकालना पड़ेगा, सिर्फ एक डेट तक, क्योंकि यहाँ जीरो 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 सेम है। इसके बाद पाँच चार आठ चार वो आंसर देंगे आपको। पाँच छिक्के तीस की जीरो, कैरी कितनी तीन, पाँच पहले इस पर आया, अब पाँच इस पर आएगा तो इसके पीछे पीछे ये आ जाएगा, तो पाँच तिया पंद्रह और तीन अठारह और छः का जीरो में करेंगे तो जीरो ही आएगा, तो अठारह की आठ, अस्सी तो आएगा ही आएगा, अस्सी एक ही ऑप्शन में ये वाला, बस आंसर आ गया seven seven two eight zero. Multiplication नहीं करना होता, सिर्फ आंसर डिसाइड करना होता है। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। हाँ, उससे पहले जो बच्चे रेशियो से करना चाहते हैं, ऐसा भी तो होगा कि उनको ये अच्छा नहीं लगेगा, भाई क्वालिटी है, किसी को क्या अच्छा है किसी को क्या अच्छा है। आज के टाइम में पढ़ाई बढ़ चुकी है, किसी को क्या अच्छा लगता है किसी को क्या अच्छा लगता है, किसी ने किससे पढ़ा है किसी ने किससे पढ़ा है, सब अपना अपने थॉट के अकॉर्डिंग दिमाग में चलाते हैं। जैसे इस क्वेश्चन को अगर मैं रेशियो मेथड से कराना चाहूँ मेरे प्यारे बच्चों, तो आप कहेंगे पहले वर्ष में आठ परसेंट की कमी हो रही है, चार से आठ कटता है दो बार और सौ कटता है पच्चीस बार, यानी कि जनसंख्या पहले पच्चीस थी और पच्चीस में दो कम होकर आज पढ़ी जा रही होगी तेईस, ठीक है। फिर दूसरे वर्ष में पाँच परसेंट की वृद्धि होती है, पाँच परसेंट होता है एक बटे बीस, क्लियर। और वृद्धि हो रही है, इसका मतलब पहले बीस होगी दूसरे वर्ष के प्रारंभ में और अंत में होगी होगी एक जोड़कर इक्कीस, कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। फाइनली जनसंख्या पहले कितनी थी पाँच सौ, अब कितनी हो गई है, आपने कहा इक्कीस गुणे तेईस, ये जनसंख्या हो गई है। पहले कितनी थी पाँच सौ और अब कितनी हो गई है इक्कीस गुणे तीस, इक्कीस गुणे तेईस ये जनसंख्या हो गई है। तो इसमें आप ये देख लीजिए कि 500 की वैल्यू आपकी कितनी है, अस्सी हज़ार के बराबर है। यहाँ से पुटिंग निकाल लेते हैं, जैसे भाग देना, सॉरी भाग दे तो इसका डबल करो, 160 बार कटेगा, सॉरी सॉरी गलती हो गई, गुणा में करते हैं आधा, 160 इसमें रख देना, आंसर आ जाएगा। कहने का मतलब एक ही तरीका है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, देखेंगे आप लोग। यहाँ पर आपका टॉपिक चेंज है, यहाँ पर टू डी और थ्री डी स्ट्रक्चर स्टार्ट हो चुका है। कहता है एक आयत की लंबाई और चौड़ाई में क्रमशः जो लंबाई है और चौड़ाई है, लंबाई 15% आपकी बढ़ जाती है और चौड़ाई 20% बढ़ जाती है, तो आयत के क्षेत्रफल पर क्या फ़र्क पड़ेगा? तो आपकी लंबाई 15% होता है तीन बटे बीस, पाँच से पंद्रह कटता है पाँच बार, सौ कटेगा बीस बार, तीन बटे बीस। अगर पहले लंबाई बीस थी तो बीस में तीन बढ़कर तेईस हो गई है। चौड़ाई बीस प्रतिशत बढ़ जाती है एक बटे पाँच, तो पहले चौड़ाई पाँच थी, पाँच में एक बढ़कर छः हो जाती है। फाइनली पूछ रहा है क्षेत्रफल, एरिया होता है इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, तो आप मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए, सौ आ जाएगा और तेईस छिंग एक सौ अड़तीस आ जाएगा। तो कितना बढ़ रहा है? आपने कहा अड़तीस, किस पर? सौ पर। सौ पे बढ़ता है तो परसेंटेज में डायरेक्टली लिख देते हैं। आंसर इसका मेरे प्यारे बच्चों कितना आ रहा है? आपने कहा अड़तीस परसेंट। दूसरा तरीका, अगर आपके पास दो ही भुजाएं हैं और इनका मल्टीप्लिकेशन करना है तो इसको कहते हैं सक्सेसिव मेथड। और सक्सेसिव फॉर्मूला डायरेक्टली ये भी होता है कि लंबाई का परसेंट यानी पहली भुजा का परसेंट दूसरी भुजा का परसेंट ऐड करो, फिर लंबाई गुणा चौड़ाई अपॉन हंड्रेड परसेंट, इससे आंसर आ जाएगा डायरेक्टली। करके देखते हैं, लंबाई कितनी आप बढ़ा रहे हैं? पंद्रह परसेंट, पंद्रह। चौड़ाई कितनी बढ़ा रहे हैं? बीस परसेंट प्लस लंबाई कितनी है? पंद्रह गुणा चौड़ाई बीस बट्टे नीचे क्या है आपका सौ प्रतिशत। यहाँ कैलकुलेशन कर लेंगे, कोई भी इश्यू नहीं है। यहाँ आ जाएगा पंद्रह और तीस, कितना आ गया प्यारे बच्चों? आपने कहा पैंतीस परसेंट। पंद्रह दूनी आ जाएगा तीस, मतलब तीन सौ, तीन सौ बट्टे सौ तीन, तो आंसर आ जाएगा आपका अड़तीस प्रतिशत। तो इससे भी आ सकता है, इससे भी आ सकता है, इससे भी आ सकता है। बात आई होगी समझ में। एक और तरीका होता है कि आपने लंबाई को पंद्रह बढ़ाया, लंबाई अपने आप में कितनी होती है? सौ, तो एक सौ पंद्रह परसेंट हो जाएगी। चौड़ाई बीस परसेंट बढ़ाई, अपने आप में सौ होती है, एक सौ बीस परसेंट हो जाएगी।
फाइनली ये बढ़कर कितनी आएगी आपको मैं दिखा देता हूँ। देखो बारह का मल्टीप्लाई, बारह पंजे साठ की जीरो कैरी कितनी, छः, बारह कम बारह और छः, अठारह की आठ, हासिल बची एक, बारह कम बारह और एक तेरह। क्लियर, कोई भी इशू नहीं है। ये आपने गुणा करा है, एक जीरो पहले से था और यहाँ पर एक परसेंट होगा, दोनों जीरो खा जाएगा, एक सौ अड़तीस परसेंट आएगा। एक सौ अड़तीस परसेंट सौ से कितना ज़्यादा है, अड़तीस परसेंट, तो ये बढ़ जाएगा। तो समझ में आया होगा करने के तरीके। इसको करते हैं रफ, आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे करना है आपको। देखो इसी के चरण में अगर एक जैसा कॉन्सेप्ट आता है तो हम छोड़ते हुए जाएंगे। जैसे अगला सवाल देखो, वर्ग का क्षेत्रफल। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा गुणा भुजा। वर्ग का क्षेत्रफल आपको निकालना है, सॉरी वर्ग का क्षेत्रफल 19% कम हो गया है। क्षेत्रफल आपका 19% कम हो गया, 19% होता है उन्नीस बटे सौ। पहले 100 था क्षेत्रफल, अब आपका 19 कम होकर इक्यासी हो गया है। क्षेत्रफल होता है अपने आप में टू डी। क्या होता है टू डी, क्या होता है टू डी। अगर जिन बच्चों को ये समझ में नहीं आता तो क्षेत्रफल होता है भुजा का स्क्वायर, ठीक। ये कहता है तो वर्ग का विकर्ण कितना कम करना पड़ेगा। विकर्ण भी एक भुजा ही होती है, तो भुजा पूछ रहे हैं, तो भुजा निकालने के लिए ये स्क्वायर है, इन पर लग जाएगा अंडरूट के टर्म्स में, और यहाँ पर आपका भुजाओं का अनुपात आ जाएगा दस अनुपात नौ, तो भुजा हो जाएगी यानी कि विकर्ण कम हो जाएगा एक, किस पर दस पर इंटू हंड्रेड, दस प्रतिशत की कमी आ जाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न क्या कहने की कोशिश करता है। यहाँ पर आपका बेलन आ गया है, बेलन, बेलन। देखिए वैसे तो मैं टू डी थ्री डी से करा देता हूँ, पर आपको प्रॉब्लम होगी सीखने में, इसलिए मैं यहाँ पर बाई फॉर्मूला ही लूँगा। बेलन आ गया है तो बेलन का आयतन क्या होता है, आपने कहा pi R square H. Pi तो कांस्टेंट है ना वॉल्यूम के लिए, जब परसेंटेज निकालेंगे तो पाई हटा देंगे, कांस्टेंट है। क्या है ये, कांस्टेंट है। तो मैं डायरेक्टली कह सकता हूँ ना कि बी प्रोपोर्शनल होता है, आयतन वॉल्यूम प्रोपोर्शनल होता है आर स्क्वायर एच के। आर पे दो घात होती है, एच पर एक घात, और उन दोनों का मल्टीप्लाई होता है। अब करते हैं, बेलन की त्रिज्या 20% बढ़ जाती है, त्रिज्या मतलब आर कितनी बढ़ती है 20%। 20% क्या होता है एक बटे पाँच। पहले त्रिज्या 5 यूनिट थी, अब 5 में एक बढ़कर 6 हो जाती है, और इस पर घात क्या रहती है 2। आसान है। आगे ऊंचाई में 45% की कमी होती है, ऊंचाई लिख लेते हैं, 45% होता है 5 से 45 9 बार, और 100 कटेगा 20 बार, कमी मतलब माइनस। पहले ऊंचाई आपकी 20 थी, 20 में 9 कम होकर 11 हो जाती है।
तो आपके आयतन में क्या फ़र्क पड़ेगा? आयतन क्या होता है? इन दोनों का गुणा कराना होता है। देखो करा दे, करा देते हैं भाई। देखिए अगर मैं इसकी बात करूं तो पाँच में घात दो है, इसको आप क्या पढ़ेंगे? पच्चीस, और पच्चीस का बीस में गुणा कराएंगे तो आएगा पाँच सौ। इसको आप छत्तीस पढ़ते हो, छत्तीस का ग्यारह में गुणा कराओगे तो पीछे का एक अंक, फिर यहाँ से दो कदम नौ, फिर यहाँ से दो कदम में अकेला तीन रह जाएगा, थ्री नाइन्टी सिक्स। कितना कम हो रहा है? आपने कहा एक सौ चार, किस पर? पाँच सौ पर, इंटू हंड्रेड, जीरो से जीरो कट जाएगा। पाँच से कभी भी भाग देते हैं तो ऊपर वाला जो अंश है उसका डबल करो, आ जाएगा दो सौ आठ और पॉइंट लगा दो, आ जाएगा बीस पॉइंट एट परसेंट की कमी आएगी, कम हो रहा है कमी, जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखेंगे और यहाँ पर आ गया है आयत, मतलब लौटकर आयत का एक कॉन्सेप्ट आया है, छूटना नहीं चाहिए, इंपॉर्टेंट है इसलिए ले लिए। आयत में होता क्या था? आयत में आपको पता है ना, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुणा चौड़ाई। ये आपसे क्या कहता है, यदि एक आयत की प्रत्येक भुजा में बारह प्रतिशत की वृद्धि की जाती है तो क्षेत्रफल में कितने परसेंट की वृद्धि होगी? प्रत्येक भुजा में, मतलब यहाँ पर आप प्रत्येक भुजा बारह बारह परसेंट बढ़ा देते हो, तो लंबाई और चौड़ाई को बारह बारह बढ़ा दिया, बारह बारह बढ़ा दिया, तो आप कर लेना, आप ये लगा दीजिए सक्सेसिव, बारह परसेंट लंबाई, बारह परसेंट चौड़ाई, फिर बारह का बारह में मल्टीप्लाई, एक सौ चौवालीस बट्टे में सौ, सौ क्या करेगा, पॉइंट लगा देगा यहाँ पर, परसेंट ऐड कर लो, बारह बारह चौबीस और एक पच्चीस पॉइंट चौवालीस परसेंट बढ़ जाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। आगे पैटर्न चेंज है और यहाँ पर खर्चे पर आधारित प्रश्न आ चुके हैं। आय व्यय पर आधारित प्रश्न कैसे करना है, बहुत अच्छा बहुत प्यारा प्रश्न है। देखना, रमेश अपनी मासिक वेतन का छब्बीस पॉइंट छः छः परसेंट बचाता है, तो छब्बीस पॉइंट छः छः परसेंट उसकी बचत है। अब कैसे करेंगे इसको, आप ऐसे ब्रेक कर सकते हैं, सुनिएगा अच्छे से, twenty percent, twenty percent plus six point six six percent. अब बीस प्रतिशत होता है एक बट्टे पाँच और six point six six percent होता है, इसको आप छः सहित दो बट्टे तीन भी कहते हैं, और नीचे तीन आ रहा है तो मतलब एक बट्टे पंद्रह।
ठीक है, अगर आता छः से एक बटे चार, चार आ रहा होता तो सोलह होता। फाइनली फ्रैक्शन कितनी आ जाएगी, आपने एलसीएम ले लिया, यहाँ तीन का मल्टीप्लाई, तीन का मल्टीप्लाई, एलसीएम आ गया पंद्रह और ऊपर आ जाएगा तीन और एक चार, ये आ गया। दूसरा तरीका ये है बच्चों कि आप डायरेक्टली इसको कैसे पढ़ सकते हैं, छब्बीस सही इसको पॉइंट सिक्स सिक्स को दो बटे तीन पढ़ सकते हैं और ये आ जाता आपका छब्बीस तिया, आप कहते अठहत्तर, अठहत्तर और दो अस्सी बटे तीन, और अस्सी बटे तीन को सॉल्व करते तो ये आता। अब मुझे एक बात बताने की कोशिश कीजिएगा, आप बचा कितने रहे, आपकी बचत चार यूनिट है, आपकी जो आमदनी है इनकम है वो पंद्रह यूनिट है, आपका खर्चा कितना है, पंद्रह में से चार गया, आप खर्च करते हैं ग्यारह यूनिट। और इसी की वैल्यू देखो बढ़ जाने पर वह प्रति माह इतने रुपए बचाता है। अच्छा अच्छा बचत दी है चार यूनिट, नहीं और भी कुछ है, और भी कुछ है, और भी कुछ है, और भी कुछ है, एक और लाइन है, सुनना अच्छे से, ऐसा नहीं है। तो आय कितनी थी प्यारे बच्चों, आय थी पंद्रह यूनिट, बचत कितनी थी, बचत थी चार यूनिट, खर्चा कितना था, तो खर्चा था आपका ग्यारह यूनिट अभी निकाला है। पता है क्या बोला है, खर्चा बीस परसेंट बढ़ा दो, खर्चा बढ़ा देते हैं बीस परसेंट। अगर खर्चा मैं बीस परसेंट बढ़ाऊंगा तो ग्यारह दूनी बाईस, टू पॉइंट टू, और ग्यारह में टू पॉइंट टू बढ़ जाएगा, यानी कि खर्चा हो जाएगा आपका तेरह दशमलव दो। हम्म क्लियर? तो अब बताना बचत कितनी हो जाएगी, तो आपकी इनकम तो वही है ना, तो इनकम में से खर्चा निकालेंगे तो बचत आएगी वन पॉइंट एट की, और ये जो बचत आ रही है वन पॉइंट एट की, इसी का मान बराबर है फोर जीरो एट जीरो के, ये दिया है। बीस प्रतिशत बढ़ जाने पर उसकी प्रति माह बचत इतनी आती है, तो उसका मासिक वेतन कितना है, तो आप तो निकाल लेंगे कैलकुलेशन करके। इनकम कितनी है, आपने कहा यहाँ पर इनकम है पंद्रह यूनिट, आप कर लो कैलकुलेशन बिना फालतू। तीन से छः बार, तीन से ये पाँच बार, छः से काटो, छः छिंग छत्तीस बचेगा चार, छः अट्ठे अड़तालीस, और मल्टीप्लाई फाइव से करेंगे आंसर आएगा चौंतीस हज़ार। करेक्ट तो है, मैंने पढ़ नहीं पाया सही से क्या पूछ रहा है वो, ठीक है चलो आंसर आ गया चौंतीस हज़ार। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, प्यारा सा क्वेश्चन था ये, अब देखो कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, देखिए एक व्यक्ति अपनी आय का पच्चीस परसेंट बचाता है, पच्चीस परसेंट होता है बच्चों एक बटे चार, यानी कमाता चार है, अगर आय उसकी चार है, ठीक है, तो बचाता कितना है यहाँ पर? एक। बचत कितनी है? आपने कहा एक, तो खर्चा कितना होगा? आपने कहा तीन, और एक और तीन जोड़ लेंगे, बचत में खर्चा जोड़ते हैं तभी तो इनकम बनती है, ये आपको क्लियर होना चाहिए। आगे, उसकी आय में बीस परसेंट की वृद्धि होती है, अगर उसकी इनकम बीस परसेंट बढ़ जाती है, ठीक है, और बचत वही रहती है, बचत वही रहती है मतलब बचत में बिल्कुल भी वृद्धि या कमी नहीं होती, तो बचत रहती है, मतलब इसमें डेविएशन जो फ़र्क आता है जीरो परसेंट का वही रहती है, तो इसका व्यय कितना बढ़ जाएगा? तो ये तो जीरो परसेंट की बढ़ोतरी है इसमें, तो इसको काउंट ही ना करें, तो यहाँ आएगा <coughs> अस्सी परसेंट बटे तीन, ये आपकी बचत में बढ़ोतरी होगी जो कि होगी छब्बीस पॉइंट छः छः। ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन देखो, यहाँ पर अगला क्वेश्चन बिल्कुल ऐसा ही है, कैसे करेंगे देखो। देखिए अगला क्वेश्चन, एक आदमी अपनी आय का पचहत्तर परसेंट खर्च करता है, पचहत्तर परसेंट होता है तीन बटे चार, मतलब ये खर्च कर देता है तीन, ये इसकी आमदनी है, तो आय कितनी है चार, कोई भी दिक्कत नहीं है। खर्चा कितना है प्यारे बच्चों? खर्चा है तीन यूनिट, तो बचत क्या होगी? बचत आपने कहा एक यूनिट होगी, क्योंकि चार में से तीन को घटा देंगे एक होगी, और तीन और एक कितने होते हैं चार, ठीक है। अब देखना, कहता है कि उसकी आय में अट्ठाईस परसेंट की वृद्धि कर दें, इनकम उसकी अट्ठाईस परसेंट आप बढ़ा दीजिए और उसके व्यय में बीस परसेंट की वृद्धि कर दीजिए खर्चे में, तो उसकी बचत में क्या प्रभाव पड़ेगा? बिल्कुल आसान तरीका बता रहा हूँ, एक लाइन में आंसर आएगा, कुछ कैलकुलेशन करनी नहीं है, आप चार सौ, सौ, तीन सौ मान के करते, सीधे कर लो, ठीक। अट्ठाईस चौक कितना होता है? आपने कहा एक सौ बारह परसेंट, बीस या साठ परसेंट इधर जाएगा माइनस के साठ, और कितना आ जाएगा यहाँ बावन परसेंट। किसकी वैल्यू बचत इतनी बढ़ा देंगे, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। कितना अच्छा बताया आपको। आगे देखना, आगे ये जो क्वेश्चन है बिल्कुल ऐसा ही है और आप करेंगे, आपके लिए होमवर्क है, ऐसी तरीके से करना हो जाएगा, ऐसी तरीके से करना हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला टाइप आ रहा है, वो आपको समझाएगा घरेलू खर्चे के बारे में कि यहाँ पर घरेलू खर्चा आपसे क्या कहने की कोशिश करता है।
यहाँ पर ये नया टाइप है और कैसे करेंगे देखिए, ये घरेलू खर्चे पर आधारित है और कैसे करना है देखो। यहाँ पर भानु अपने मासिक वेतन का 20% किराए पर खर्च करता है, 10% स्टेशनरी पर, 14% परिवहन पर, 18% बिजली पर, मतलब इन सब पर कितना खर्च करता है टोटल, तो ऐड कर लो। तो आपने ऐड किया 20 और 10 30, क्लियर, और 30 और ये हो जाएगा आपका 32, बासठ परसेंट खर्च करता है, बचाएगा कितना, आपने कहा अड़तीस परसेंट, और अड़तीस परसेंट जो बचाता है उसी की वैल्यू 1520 के बराबर है। तो बताइए भानु का मासिक वेतन क्या है, बस आ जाएगा। काट लो, कितने बार कटेगा, 19 से काट लो, ये कटेगा 2% बार, 19 से कितने बार कटेगा, आपने कहा 80 बार कटेगा, क्योंकि उन्नीस अट्ठे, उन्नीस अट्ठे होता है आपका एक सौ बावन, दो से काटो 40 बार और परसेंट के दो जीरो चिपका दो, आंसर आ जाएगा, जो कि भानु की मासिक इनकम है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कहने की कोशिश करता है। यहाँ पर ये एक अच्छा प्रश्न है, कैसे करना है वो आपको मैं समझा देता हूँ वन बाई वन, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए, सोनू अपनी, सोनू अपनी आय का भोजन पर 42%, किराए पर 16%, मनोरंजन पर 10%, परिवहन पर 7% खर्च करता है। ऐड करना यहाँ पर, तो आपने ऐड करा टोटल 16%, 42% आपने करा अट्ठावन और ये हो गया आपका 10%, ये हो गया आपका 68% और 7, 68 और 7 कितना होगा, आपने कहा 68 और 7 75%, तो 75% खर्च कर देता है। कितना खर्च कर देता है, 75%। आप मुझे बताइए, 100% इसकी आमदनी है, 75% खर्च कर देता है, अभी भी इसकी बचत 25% है, अभी भी इसके पास 25% का धन शेष बचा हुआ है। लेकिन एक पारिवारिक समारोह के लिए उन्हें आठ, आठ नहीं अठारह हज़ार रुपये की ज़रूरत होती है, जिसके लिए उन्हें बारह हज़ार पाँच सौ रुपये का कर्ज लेना पड़ता है। मुझे एक बात बताइए, आवश्यकता कितने की थी, अठारह हज़ार की, ठीक। कर्ज कितने का लेना पड़ा, आपने कहा बारह हज़ार पाँच सौ रुपये का। अगर ये कर्ज लेना पड़ा है जो बाहर से आई हुई धनराशि है, तो इसके पास पहले से कितना रुपये रखा होगा, तो आपने कहा पचपन सौ रुपये रखे होंगे, माइनस कर लिया। और ये जो पचपन रुपये की, पचपन सौ रुपये की जो बचत करी होगी वो किसके बराबर है, पच्चीस परसेंट के।
आपको निकालना क्या है? मासिक आय, इनकम निकालनी है, बस हो जाएगा। पच्चीस परसेंट को कहते हो एक बटे चार, एक की वैल्यू निकालनी हंड्रेड परसेंट होता है, चार का मल्टीप्लाई कर लेना, आंसर आ जाएगा दो सौ बीस, जीरो जीरो लगा के। यानी कि आपका जो ऑप्शन है वो आपका बाईस हज़ार करेक्ट है, जो कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल ठीक है। इसको देखिए क्वेश्चन को, ये शेष पर आधारित है कि शेष वाले क्वेश्चन कैसे करने होते हैं, देखिएगा। ओके, रेखा अपनी आय का 20% घूमने पर खर्च करती है, जबकि 10% भोजन पर। अभी तक कोई शेष नहीं आया है, इसका मतलब जोड़ के चलेंगे। अभी तक खर्चा हो चुका है 20 और 10 30 प्रतिशत। तथा शेष धनराशि, मैं आपको बताऊं, जैसे हनुमान जी चल रहे हैं, हनुमान जी रास्ते में जितने भी फल मिलते हैं खाते हुए चलते हैं, और बीच में कोई पर्वत आ जाता है, वही आपका शेष है, मतलब हर्डल है, मतलब रुकावट है। तो यहाँ पर पहला शेष आया है, पहला पर्वत आया है शेष। शेष कहता है कि पीछे वाला डाटा 100 में से माइनस करके लिख दो। तो शेष कहता है मुझसे पीछे वाला डाटा, मुझसे पीछे वाला डाटा कितना है, 10 और 20 30, 100 में से माइनस करके लिख दो, आएगा 70%। ये इस शेष का आंसर आ गया, खत्म। आगे कोई दिक्कत नहीं है। धनराशि का 80% तथा शेष धनराशि का 80% अपने कॉलेज फीस पर जमा करता है। अब उसके पास, अब उसके पास भी ये जो पैसा बचता है ना, ये भी शेष होता है, ये छुपा हुआ होता है, ये आपको दिमाग में रखना होता है कि अब उसके पास ये भी शेष है, इतना पैसा बचा है, इसका मतलब शेष है। अब ये शेष है, ये भी क्या कहता है कि पीछे जो भी परसेंटेज आया है ना, उसको 100 में से माइनस कर दूँ। ये मत देखना, मतलब कौन सी परसेंटेज आई है इस शेष और इस शेष के बीच में, इस शेष और इस शेष के बीच में जो भी आई है उसको 100 में से माइनस कर दो, मतलब इसके पीछे का, तो 100 में से 80 गया, आपने कहा 20%। यही इसकी सेविंग्स है और जो कि 560 रुपये के बराबर है। रेखा की आमदनी कैलकुलेशन, सात दूनी चौदह और चौदह आपका चौक छप्पन, चालीस बार, जीरो से आप जीरो काट लेंगे, ठीक है। परसेंट के यहाँ दो जीरो भिजवा देंगे, उस एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, फिर इस परसेंट के दो जीरो और भिजवा देंगे। सॉरी, और फाइनली आपका आंसर आ जाएगा चार हज़ार। तो मुझे लगता है ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। परसेंटेज खत्म है, प्रॉफिट एंड लॉस स्टार्ट हो रहा है। वीडियो आपको जल्दी मिलेगा। शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद।